तो मेरा नाम है विक्रम और फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel learn technical में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों इंडिया पोस्ट की तरफ से, पोस्ट ऑफिस की ये रिक्रूटमेंट है। आगे भी जो है वो राजस्थान, हरियाणा, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड में इनकी रिक्रूटमेंट चल रही है। अगर आपने अब तक आवेदन नहीं करा तो आप कर सकते हैं, अगर आप इन स्टेट्स की लोकल लैंग्वेज जानते हैं। इसी के साथ नई नोटिफिकेशन भी जारी कर दी गई है जम्मू एंड कश्मीर की तरफ से। जम्मू कश्मीर में भी अब आप जो है वो इंडिया पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। फोर फोर टू यानी कि जो है वो चार सौ से ज़्यादा की वैकेंसीज है। 10th करी हुई है, 12th करी हुई है, वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आती है तो आप कहीं से भी हैं अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल में बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की और मैं ये भी बताऊंगा कि कैसे आपको आवेदन करना है। शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, हो सके तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली जॉब अपडेट आपको टाइम पे मिल जाए। तो नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे अगर आप यहाँ पे लेफ्ट साइड पे जम्मू एंड कश्मीर के ऊपर क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके आपको रजिस्ट्रेशन करनी है, फीस पेमेंट करनी है, सौ रुपया फीस है। लेकिन अगर आप आते हैं S C S T candidate, female candidate, तो आपको किसी तरह की फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है, फ्री में आवेदन कर सकते हैं। Apply Online थर्ड स्टेप पे करना है। ये तीनों स्टेप कंप्लीट करने और आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। यहाँ पे आप स्टार्टिंग डेट देख सकते हैं, छः सात दो हज़ार बीस से आवेदन शुरू है, पाँच अगस्त तक चलेंगे। इससे पहले पहले आपको आवेदन करना है। और राजस्थान सर्कल के लिए अगर आप अप्लाई नहीं कर पाए हैं तो आप राजस्थान के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बाईस छः से आवेदन शुरू हुए थे, अभी भी इक्कीस सात तक आप आवेदन कर सकते हैं। और हरियाणा, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड के लिए आप सात सात दो हज़ार बीस तक जो है आवेदन कर सकते हैं। तो इन रिक्रूटमेंट की दोस्तों जो है वो 10th पास मांगे जाते हैं, 12th करी हुई आवेदन कर सकते हैं। जिस स्टेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका जो है आपको लोकल लैंग्वेज आना चाहिए तो आप जो है वो अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे नोटिफिकेशन में सारी डिटेल वैसे दी गई है। सैलरी आपको फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास जो है वो मिल जाती है। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी। अठारह से लेकर चालीस साल तक अगर आपकी एज है आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे सारी जानकारी दी गई है नोटिफिकेशन में, आप आगे एक बार रीड करिएगा। मैं ऑलरेडी इसके ऊपर काफ़ी जो है दो तीन वीडियोस ऑलरेडी जो है वो बना चुका हूँ, क्योंकि जब पिछली रिक्रूटमेंट आई थी तब भी मैंने वीडियो बनाया था। तो जो क्राइटेरिया है वो लगभग सेम है। साइकिल चलाना आपको आना चाहिए। आपका जो काम होता है ग्रामीण डाक सेवक जो है वो एक तरह का पोस्ट मास्टर आप बोल सकते हैं, यानी कि आपको जो है वो विलेज के अंदर काम करने को जो है वो मिलता है, वहीं पे आपका ऑफिस होता है, वहीं पे आपको काम जो है वो करना पड़ता है। सिलेक्शन क्राइटेरिया की बात करें, यानी कि आपका जो है वो सिलेक्शन कैसे होगा, तो किसी भी तरह का एग्जाम नहीं होगा, किसी भी तरह का जो है वो इंटरव्यू नहीं लिया जाता है। मेरिट बेसिस पे आपने कितने जो है वो नंबर मार्क्स जो हैं वो लिए हैं अपने 10th में, 12th में, उसी के अकॉर्डिंग जो है वो करा जाता है। बाकी दोस्तों जो है इसमें एक कंप्यूटर का क्राइटेरिया भी होता है। अगर आपने जो है वो अपने 10th में, 12th में कंप्यूटर नहीं पढ़ा है तो आपके पास कम से कम सिक्स मंथ का कंप्यूटर का कोर्स होना चाहिए। बाकी अगर आपने जो है वो 10th या 12th में एक सब्जेक्ट जो है वो कंप्यूटर का पढ़ा हुआ है तो आपको किसी भी तरह की जो है वो ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे लोकल लैंग्वेज आना बहुत अनिवार्य है। अगर आपको जो है वो आती है वहाँ की लोकल लैंग्वेज तो अप्लाई कर सकते हैं। जे एंड के की लोकल लैंग्वेज जो है वो हिंदी और उर्दू है। बाकी दोस्तों अगर आप चाहें तो इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। अब तक आपने आवेदन नहीं करा तो ज़रूर आवेदन कीजिएगा।
सो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में, ये छोटा सा अपडेट था, सोचा आपके साथ शेयर कर लो। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। और हाँ, मैं इसके ऊपर दोस्तों ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने आपको बताया था कि कैसे आप अपने मोबाइल से इस जॉब के लिए आवेदन कर सकते हो। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घर पर बैठ के आप आराम से अपने फ़ोन से भी जो है वो कर सकते हैं, इसको कंप्लीट Apply Online कर सकते हैं। So thank you very much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। जैसे कोई नई अपडेट आती है किसी भी जॉब से रिलेटेड, मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, bell icon को प्रेस कर लीजिए, और मिलते हैं ऐसी किसी नई जॉब अपडेट के साथ।